Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will provide you proper information about the GPAT examination fee. तो जो LATEST FEE STRUCTURE है GPAT EXAMINATION का और एग्जाम की फ़ी किस तरह से पे की जाती है वो सभी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के माइंड में ये क्वेश्चन मार्क रहता है कि what is the fee of GPAT examination, कि GPAT की एग्ज़ाम देने के लिए कितनी फ़ी जो है वो आपको पे करनी पड़ती है, as well as what is the method of the payment, मतलब कि किस तरह से आप पे करेंगे fee, how to pay the GPAT examination fees. तो ये सभी डाउट्स को हम ये लेक्चर के अंदर आपके लिए क्लियर करेंगे कि जो भी आपके जो डाउट्स है कि रेगुलरली स्टूडेंट्स हमें मैसेज करते हैं एज वेल एज कॉल करके भी पूछते हैं, कमेंट बॉक्स में भी कमेंट आती है कि what is the fee structure of the GPAT examination, तो वो हम डिटेल में आज आपके साथ डिस्कस करते हैं ये वीडियो लेक्चर के अंदर। तो this expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Raval, B Pharm M Pharm in pharmaceutics, PhD pursuing assistant professor and founder of PharmaRocks, pursuing the PhD from Gujarat Technological University, Ahmedabad, Gujarat. So आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप सभी के सपोर्ट के कारण PharmaRocks ने अपने वन लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर कंप्लीट किए हैं and YouTube have give us a YouTube creator award कि जो सिल्वर क्रिएटर अवार्ड जो होता है वो यूट्यूब के द्वारा हमें दिया गया है कि यूट्यूब ने हमें ये अवार्ड से सम्मानित किया है, तो जिसके हम आप सभी के आभारी है कि आप सभी के सपोर्ट के कारण हम ये अचीवमेंट को पा सके हैं। So thank you for be in a one lakh family of a PharmaRocks. So be updated with the pharma knowledge for the subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PharmaRocks. अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो PharmaRocks का ऐप आप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर से। अगर आपके पास एप्पल का आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है कि जहाँ पे आप study material, test series and video lecture access कर सकते हैं। अफोर्डेबल प्राइस सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में आप एक साल तक GPAT टेस्ट सीरीज को एक्सेस कर पाओगे PharmaRocks के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अभी डाउनलोड करिए app PharmaRocks and access this test series in very affordable price for one year.
सो GPAT EXAMINATION तो सबसे पहले तो स्टूडेंट को फुल फॉर्म पता होना चाहिए GPAT का, कि जो स्टूडेंट डायरेक्टली ये वीडियो लेक्चर हमारा देख रहे हैं तो उनको मैं थोड़ा बहुत GPAT एग्जाम के बारे में बता दूं। तो GPAT का जो सबसे पहले तो जो फुल फॉर्म होता है, G means graduate, P means pharmacy, A means aptitude and T means test. तो जो GPAT का फुल फॉर्म होता है कि ग्रेजुएट फार्मेसी एप्टीट्यूड टेस्ट, की जिसको कहा जाता है GPAT. तो जो GPAT की एग्ज़ाम जो है वो नेशनल लेवल की एंट्रेंस EXAMINATION है कि जो एम फार्म के जो कोर्सेज होते हैं उसके एडमिशन के लिए, कि जब आप स्टूडेंट बी फार्म करता है और बी फार्म के बाद समझो कि उसको एडमिशन लेना है एम फार्म के अंदर, तो बी फार्म में से एम फार्म के अंदर एडमिशन लेने के लिए जो बीच में आपको जो एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर करनी पड़ती है वो है GPAT की एग्ज़ाम। कि बी फार्म में से आगे हायर स्टडी आपको करनी है एम फार्म की, जो पीजी कोर्सेज हम कहते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन, बी फार्म की जो अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है कि जो आपको ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट देता है, डिग्री सर्टिफिकेट की जो आप बैचलर ऑफ फार्मेसी करते हैं, डिग्री सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड किया जाता है। और उसके बाद आपको समझो कि मास्टर करना है, मास्टर डिग्री लेने के लिए फार्मेसी के अंदर, कि जिसको हम पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स कहते हैं, तो वो करने के लिए GPAT की एग्ज़ाम जो है वो देनी पड़ती है और उसी के मेरिट के बेसिस पे आपको फर्दर एम फार्म के अंदर एडमिशन मिलते हैं। तो GPAT एग्ज़ाम का काफ़ी इंपॉर्टेंस है इस तरह से। और साथों साथ GPAT एग्ज़ाम जो स्टूडेंट क्वालिफाई करते हैं, जो स्टूडेंट GPAT की एग्ज़ाम को क्वालिफाई करते हैं उनको बारह हज़ार चार सौ रुपये, rupees twelve thousand four hundred per month, per month दी जाती है scholarship till twenty four month after taking the admission in M Pharm के मास्टर डिग्री के अंदर जब आप एडमिशन ले लेते हैं तो ट्वेंटी फोर मंथ तक आपको हर महीने बारह हज़ार चार सौ रुपये स्कॉलरशिप दी जाती है as a part of A I C T post graduation scholarship scheme की। जो पोस्ट ग्रेजुएशन करने वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको All India Council for Technical Education जो स्कॉलरशिप देता है और वो स्कॉलरशिप आपको मिलती है after qualify this GPAT examination. तो काफ़ी इंपॉर्टेंस है ये एग्जाम का, इसीलिए कि आपको फाइनेंशियली भी सपोर्ट हो जाता है, एज वेल एज आपका रैंक अच्छा होता है तो आपको अच्छी इंस्टीट्यूट मिलती है और आपकी फैमिली को भी काफ़ी सपोर्ट होता है कि आपका जो स्कॉलरशिप के कारण आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस का है या फिर आपकी ट्यूशन फीस का है कॉलेज वगैरह की, एक्स्ट्रा जो एक्सपेंसेस है वो काफ़ी सारा आपका निकल सकता है बाय this scholarship, because दो साल के एटलीस्ट आपको थ्री लाख जितनी स्कॉलरशिप जो है वो मिलती है ऑफ द टू इयर्स। और ये काफ़ी आपको हेल्पफुल रहती है, फाइनेंशियली आपको हेल्प करती है कि जिससे आपका जो पोस्ट ग्रेजुएशन का जो खर्चा है वो इजीली निकल जाता है। तो 2018 तक हम बात करें तो GPAT की जो एग्ज़ाम थी वो AICTE डायरेक्टली कंडक्ट करता था at as per the direction of Ministry of Human Resource Development MHRD Government of India, कि जो MHRD के डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग टू 2018 तक GPAT की एग्ज़ाम को AICTE कंडक्ट करता था। और उसके बाद अब गवर्निंग बॉडी जो NTA है वो एग्ज़ाम को कंडक्ट करता है behalf of Ministry of Human Resource Development की, जो MHRD के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग टू ही जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की जो हम कहते हैं NTA, वो एग्ज़ाम को कंडक्ट करता है कि जो एक गवर्निंग बॉडी है। तो GPAT की जो 2019 की एग्ज़ाम हुई, GPAT 2019, फिर GPAT का 2020 का जो एग्ज़ाम हुआ एंड अपकमिंग GPAT 2021 NTA द्वारा कंडक्ट किया जाएगा for the admission to various M Pharm और its equivalent courses across the country के पूरे इंडिया के अंदर आप इसके रैंक के बेसिस पे किसी भी इंस्टीट्यूट के अंदर, किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। तो ये एक प्रोवाइड करती है आपको यूनिफॉर्मिटी। क्या प्रोवाइड करता है? यूनिफॉर्मिटी कि आप GPAT के रैंक के बेस पे ऑल इंडिया के अंदर किसी भी इंस्टीट्यूट के अंदर, किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। आपको जो भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना हो वहाँ का जस्ट आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ता है और उसके लिए आपको कोई अलग से एंट्रेंस एग्जाम के नहीं देनी पड़ती। डायरेक्टली GPAT के रैंक के बेसिस पे आपको एडमिशन दिया जाता है। एक्सेप्ट कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस है कि वो अपनी खुद की भी एंट्रेंस एग्जामिनेशंस कंडक्ट करते हैं, जैसे कि नाइपर है। तो नाइपर के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो लेक्चर बनाया, तो यहाँ पे एक आई बटन पे क्लिक करके आप ये देख सकते हैं कि पूरा जो नाइपर के रिलेटेड हमने एक लेक्चर आपके लिए बनाया है कि जो GPAT के क्वालिफाइड स्टूडेंट होते हैं वो नाइपर के अंदर एडमिशन लेने के लिए नाइपर के एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं। बट नाइपर का जो एग्ज़ाम देने के लिए सबसे पहले तो मेन बेसिक क्वालिफिकेशन वही चाहिए कि आप GPAT क्वालिफाई हो प्लस आप बी फार्म ग्रेजुएट हो या फिर फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो, तो ही आप नाइपर एग्ज़ाम दे सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारे जो वेल नोन इंस्टीट्यूशंस का भी ये होता है कि स्टूडेंट जो GPAT क्वालिफाई हो तो ही वो अपने इंस्टीट्यूट के अंदर वो एडमिशन देते हैं। तो GPAT exam का काफ़ी इंपॉर्टेंस है कि अगर कोई स्टूडेंट ये एग्ज़ाम को क्वालिफाई करता है तो स्कॉलरशिप के भी बेनिफिट मिलते हैं, एज वेल एज जो टॉप इंस्टीट्यूशन से फार्मेसी की वहाँ पे आपको एडमिशन मिलता है, एज वेल एज स्कॉलरशिप के कारण फाइनेंशियली आपको सपोर्ट होता है। तो आज का जो हमारा मेन टॉपिक है कि GPAT EXAMINATION का फीस स्ट्रक्चर क्या होता है, कि जब एग्ज़ाम कंडक्ट होती है और अभी लेटेस्ट क्या फीस स्ट्रक्चर है ये एग्ज़ाम का, कि जब हम ये वीडियो लेक्चर आपके लिए बना रहे हैं 2020 के अंदर 2020 और 21 की जो एकेडमिक सेशन जो हम कहें वो सेशन के अकॉर्डिंग टू अभी LATEST FEE STRUCTURE कितना है GPAT का वो जान लेते हैं। तो following is the new latest fee structure of GPAT examination, जिसके अंदर जो जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट है, कि जो हम कहते हैं जनरल, कि जिसके अंदर general category as well as EWS, economically weaker section, OBC के स्टूडेंट, एनसीएल कैटेगरी के जो स्टूडेंट है और उसमें भी जो बॉयज़, उनकी जो फीस है वो है रुपीस 1600, 1600 रुपीज़ आपको फ़ी पे करनी पड़ती है अगर आप EWS category से है, OBS या फिर जनरल है एंड जेंडर is male, मतलब कि boys. Same general category, EWS, OBC and NCL, but girls candidate के लिए वो फी है रुपीस एट हंड्रेड रुपीज़। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं उसका भी एक हम डिटेल ट्यूटोरियल आपके लिए बनाएंगे कि जैसे ही एग्ज़ाम की एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए 2021 एग्ज़ाम के लिए, तो एक आपका डिटेल ट्यूटोरियल आपके लिए हम कंडक्ट करेंगे किस तरह से GPAT exam का फॉर्म फिलअप किया जाता है। तो उसकी टेंशन आपको अभी से नहीं लेनी है, उसका उस टाइम प्रॉपर डिटेल लेक्चर आएगा कि जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अभी जस्ट आप ये जान लीजिए कि फ़ी वगैरह कितनी होती है। तो जनरल के कैटेगरी के स्टूडेंट की जो मेल होते हैं उनकी फ़ी है one thousand six hundred rupees and female के लिए वो फ़ी है एट हंड्रेड रुपीज़। उसके बाद हम S C S T candidate की बात करें, S C S T, P W D candidates and transgender, उसमें भी बॉयज़, तो बॉयज़ के लिए वो फ़ी है eight hundred rupees, rupees eight hundred. And same categories की गर्ल्स के लिए फ़ी है रुपीज़ एट हंड्रेड।
तो तीन ये अलग अलग टाइप के फीस स्ट्रक्चर हम कह सकते हैं कि 1600 एंड 800। तो जो जनरल कैटेगरी के गर्ल्स के अंदर ये रिलैक्सेशन हम दे सकते हैं फ़ी की एट हंड्रेड रुपीज़। फिर S C S T boys हो या फिर गर्ल्स, दोनों के अंदर भी फ़ी एट हंड्रेड रुपीज़ है। और general category E W S O B C के जो बॉयज़ हैं उनके लिए फ़ी है रुपीज़ वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो ये है फ़ी स्ट्रक्चर की जो LATEST FEE STRUCTURE हम कहें 2020-2021 के अकॉर्डिंग टू जो एकेडमिक सेशन है उसके अकॉर्डिंग टू जो GPAT exam का LATEST FEE STRUCTURE की जो कंडक्ट करती है अब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। तो HOW TO PAY this GPAT EXAMINATION FEE, GPAT की एग्जाम की फ़ी कैसे पे की जाती है, तो ऑनलाइन पेमेंट के ऑप्शन आपको दिए हैं GPAT ने कि जब आप GPAT की वेबसाइट पे अपना फॉर्म फिलअप करते हैं तो आप उसकी जो फीस है वो ऑनलाइन पे कर सकते हैं कि आपके पास समझो कि क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड है तो उससे ऑनलाइन जो है वो पेमेंट कर सकते हैं आप फ़ी का। As well as net banking के भी ऑप्शन है, यूपीआई ट्रांजैक्शंस भी कर सकते हैं, एज वेल एज पेटीएम का भी आपके पास ऑप्शन रहता है कि जो पेटीएम सर्विस है ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की, उससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। बट पेमेंट के दरमियान आपको कुछ इंस्ट्रक्शन है जो ध्यान रखनी है कि सबसे पहले तो if the fee is paid through credit card, debit card, net banking, Paytm और UPI and status is not okay, आपको पेमेंट के बाद उसका स्टेटस जरूर से चेक करना होता है। स्टेटस समझो कि नॉट ओके आया है, उसका मतलब क्या हुआ, ट्रांजैक्शन इज कैंसल। कि जब आपका ट्रांजैक्शन कैंसल हो जाता है तो वहाँ पे, अ, जो स्टेटस है वो आता है नॉट ओके करके, क्योंकि कई बार फॉर्म फिलअप करते हैं स्टूडेंट और ये से प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं तो हमें पूछते हैं, तो उस वक्त भी हम आपको एडवाइस देते हैं। बट यहाँ पे खास ध्यान रखें कि in case the fee payment status is not okay, not okay जब स्टेटस जनरेट होता है और अब अगर आप पेमेंट करते हैं क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग, यूपीआई और नॉट ओके स्टेटस है तो उसका मतलब क्या है, ट्रांजैक्शन इज कैंसल, ट्रांजैक्शन आपका सक्सेसफुल नहीं हुआ है, ट्रांजैक्शन कैंसल हो चुका है। Therefore such candidates have to pay the fee once again and ensure the okay fee status.
मतलब कि आपका ट्रांजैक्शन फेल हुआ है कि आपकी जो सक्सेसफुल फी पेमेंट नहीं हुई है, ट्रांजैक्शन किसी भी कारण सर कैंसिल हो चुका है, तो आपको पेमेंट की प्रोसीजर जो है वो फिर से करनी पड़ेगी। You have to pay the fee once again. तो उसका मतलब ये नहीं है कि आप दो टाइम पे फी पेमेंट करोगे, पेमेंट तो एक ही बार होगा, बट जो प्रीवियस पेमेंट जो आपका होगा वो कैंसिल हो गया होगा, फेल हुआ होगा, और अगर आपका फी फिर बाद में ओके स्टेटस आ जाता है तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एक और केस है ये इसी में कि for the cancel transactions the amount will be automatically refunded by the concern bank to concern credit और डेबिट कार्ड। तो अगर समझे कि आपका ट्रांजैक्शन कैंसिल हुआ है और समझे कि कोई अमाउंट आपकी डिडक्ट हो चुकी है तो वो जो है वो आपके पेमेंट वे के अंदर रिफंड हो जाएगा। कि समझे कि आपने जो भी बैंक से पेमेंट किया है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में, तो आपके वो बैंक अकाउंट के अंदर या फिर आपके क्रेडिट कार्ड के अंदर या फिर डेबिट कार्ड के अंदर वो अमाउंट जो है वो ऑटोमेटिकली रिफंड कर दी जाएगी। सो, कोई इसमें टेंशन लेने की बात नहीं कि अगर समझे कि आपका स्टेटस not okay आ रहा है, पेमेंट शायद कट भी हुआ है, तो भी वो पेमेंट जो है वो आपके अकाउंट में फिर से रिफंड हो जाता है। The candidate themselves have to pursue with the concern bank for refund. कि अगर समझो कि आपका रिफंड नहीं आता तो आप एक बार बैंक से भी चेक कर सकते हैं, बैंक को आप ईमेल कर सकते हैं या फिर जो भी आपकी नज़दीकी ब्रांच हो बैंकिंग की वहाँ पे जाके भी आप ये जो है वो डिटेल उनके साथ शेयर कर सकते हैं एंड रिफंड की जो प्रोसेस है वो आप इनिशिएट करवा सकते हैं। तो कोई टेंशन की बात नहीं होती, यूजुअली रिफंड हो ही जाता है वर्किंग डेज के अंदर विद इन वन वीक। और अगर वन वीक के बाद भी आपका पेमेंट समझो कि रिफंड नहीं होता not okay status के अंदर, तो आप आपके नज़दीकी बैंक की जो ब्रांच है वहाँ पे जाके जो आपका जो स्टेटस है वो चेक करवा सकते हैं और उसके बाद आपका जो पेमेंट है जो डिडक्ट हुआ था वो रिफंड हो जाता है। और जो स्टूडेंट का स्टेटस पहले से ही ओके है तो वो फिर आगे के जो स्टेप्स होते हैं वो कर सकते हैं। तो ये था GPAT EXAMINATION का LATEST FEE STRUCTURE और उसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस। तो GPAT exam के लिए कुछ और इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं कि एलिजिबल कौन होता है। तो डिग्री इन फार्मेसी करने के बाद जो फोर इयर्स हम कहते हैं आफ्टर टेन प्लस टू आप बी फार्म करते हैं, उसके बाद आप दे सकते हैं, including the lateral entry student भी ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। और जो फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट होते हैं बी फार्म के, वो भी एग्जामिनेशन दे सकते हैं कि जिनका समझो कि एकेडमिक सेशन जो 2021-22 हो फॉर अप्लाई द GPAT 2021 की जो एडमिशन लेंगे वो 2021-22 का जो एकेडमिक सेशन आए उस वक्त समझो कि उनको एडमिशन लेना है तो एलिजिबल हो जाएंगे। मतलब कि फॉर एग्जांपल अभी आप फाइनल ईयर में हैं तो आपका एकेडमिक सेशन होगा 2020-21 और आपने एग्ज़ाम दी थी GPAT की 2020। अब नेक्स्ट ईयर GPAT 2021 की एग्ज़ाम होगी तो समझो कि आप एम फार्म करेंगे तो उस वक्त एकेडमिक सेशन जो होगा वो होगा 2021-22 का एकेडमिक ईयर होगा। अभी एकेडमिक ईयर है 2020-21 का और ये एकेडमिक में अभी आप करंट स्टडी कर रहे हैं और करंट स्टडी के दौरान आप GPAT की 2021 की एग्ज़ाम देंगे और GPAT की एग्ज़ाम वगैरह का रिजल्ट आएगा, आपका बी फार्म कंप्लीट होगा, तब तक आपका 2021 का एकेडमिक सेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब जब आप नेक्स्ट ईयर एडमिशन लोगे तो नया एकेडमिक टर्म जो है वो स्टार्ट होगा, वो होगा 2021-22। तो आपको समझो कि 21-22 के अंदर एडमिशन लेना है तो GPAT 2021 के एग्जामिनेशन के अंदर आप अपीयर हो सकते हैं। फिर ये जो आप समझो कि GPAT 2021 के एग्ज़ाम आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो जो भी आपका स्कोर कार्ड है, जो भी आपका स्कोर कार्ड है उसकी जो वैलिडिटी है वो थ्री ईयर है। उसकी वैलिडिटी थ्री ईयर से, मतलब कि ये वाला फर्स्ट एकेडमिक ईयर, उसके बाद सेकंड एकेडमिक में ईयर कहो कि यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ वैलिडिटी थ्री ईयर। उसका मतलब ये हुआ कि आप अगले तीन एकेडमिक सेशन तक एडमिशन ले सकते हैं कि बीस इक्कीस बाईस के बाद 2022-23 के एकेडमिक ईयर में भी आप एडमिशन ले सकते हैं, एज वेल एज 2023-24, ये तीन अलग अलग एकेडमिक ईयर तक आप, आप जो है एडमिशन ले सकते हैं, because उसकी जो वैलिडिटी है थ्री ईयर से from the date of result की, जिस दिन रिजल्ट आता है उस दिन से थ्री इयर्स तक उसकी वैलिडिटी रहती है GPAT के स्कोर कार्ड की।
तो आपको वैलिडिटी चेक करके एडमिशन्स खासकर लेने होते हैं। तो यूजुअली दो या तीन एकेडमिक सेशंस तक आपका ये वैलिड रहता है। तो यूजुअली इतना लेट करने की भी ज़रूरत नहीं रहती। आप समझो कि सेम एकेडमिक ईयर में भी एडमिशन ले लो या फिर सेकंड वाले ले लो, तो आपका लेट नहीं होगा और जल्दी से जल्दी आप अपना मास्टर डिग्री की जो पोस्ट ग्रेजुएशन है वो इजीली कंप्लीट कर पाए। 2021 की एग्जामिनेशन टेंटेटिवली फोर्थ वीक में होगी जनवरी के, और उसके जो फॉर्म जो है वो नवंबर फर्स्ट वीक से भराना स्टार्ट हो जाएंगे। टेंटेटिव डेट रहेगी कि नवंबर फर्स्ट में टेंटेटिवली उसके फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो सकते हैं नवंबर 2020 से, और आपको एक महीना यूजुअली दिया जाता है फॉर्म फिलअप्स करने के लिए। एज लिमिट, कोई एज लिमिट नहीं है, सिर्फ जो सिटीजनशिप चाहिए आपको इंडिया की, और कोई एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है GPAT एग्ज़ाम देने के लिए। कॉमन फॉर्मेट देखें तो 125 क्वेश्चन होते हैं, एक क्वेश्चन का चार मार्क, टोटल 500 मार्क्स की एग्जाम, टाइम लिमिट 180 मिनट्स, मतलब कि थ्री आवर्स आपको दिए जाते हैं एग्जाम के अंदर। एंड नेगेटिव मार्किंग होता है माइनस वन ये एग्जाम के अंदर। फिर और डिटेल में देखें तो 125 marks each having a 4 marks, total 500 marks, negative marking minus one and minimum 25 से लेकर 30% जितना आप स्कोर करते हैं तो भी ये एग्जाम के अंदर क्वालिफाई हो जाते हैं। So prepare well to qualify the GPAT examination. Scholarship की बात करें तो मैंने ऑलरेडी आपको समझाया और ये स्लाइड के अंदर भी है कि बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ आपको स्कॉलरशिप दी जाती है under the post graduation scholarship scheme by AICTE, और जितनी भी AICTE approval institute या यूनिवर्सिटीज़ होती है वो सभी के अंदर समझे कि आप एडमिशन लेते हैं तो आपको जो ये GPAT का स्कॉलरशिप मिलता है। तो बारह हज़ार चार सौ रुपये जो पर मंथ ट्वेंटी फोर मंथ का आप निकालोगे तो two lakh ninety seven thousand six hundred rupees आपको मिलते हैं अप्रोक्सीमेटली, जो थ्री लाख जितनी हम कह सकते हैं स्कॉलरशिप आपको मिलते हैं after qualify this GPAT examination की। इसका फ़ायदा आपको होता है कि आपके जो मास्टर डिग्री पोस्ट ग्रेजुएशन में जो अलग अलग स्पेंड होंगे, अलग अलग रिसर्च वर्क के अंदर फीस वगैरह में आप ये अमाउंट यूज़ कर सकते हैं, जो फाइनेंशियली आपको ये सपोर्ट करती है काफ़ी। स्कोर कार्ड की वैलिडिटी थ्री इयर्स है, तो वो भी एक टेंशन की बात नहीं है कि वैलिडिटी थ्री इयर्स है from the date of announcement of the result, कि जिस दिन अनाउंस होता है रिजल्ट उस दिन से उसकी वैलिडिटी जो है वो थ्री इयर्स आपकी बन जाती है।
ये है उसका GPAT का कट ऑफ का एनालिसिस 2020 163 कट ऑफ था। ओबीसी सॉरी जनरल कैटेगरी का ओबीसी एनसीएल 131 रहा, एससी का 103, एसटी 76 एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का था 104। उसके अलावा देखें तो सबसे कम 113 रहा था 2017 के अंदर, ओबीसी के लिए भी वही था। और एससी कैंडिडेट का सबसे कम कट ऑफ हम देखें तो वो भी 82 था 2017 में। एसटी का सबसे कम 67 मार्क्स 2018 के अंदर। फिजिकल हैंडीकैप्स के अंदर पिछले दो साल से कोई कट ऑफ नहीं है, तो ये एक अच्छी बात है कि जो फिजिकली हैंडीकैप स्टूडेंट है वो जस्ट अपीयर होते हैं तो भी वो क्वालिफाई हो जाते हैं एग्ज़ाम के अंदर और वो स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो पहले उनके लिए cut off 100, 100, 100, 90, 82, 119 जैसे थे। फिर एसटी का हाईएस्ट कट ऑफ रहा 100 मार्क्स और अब 74, 76 जितना रहता है। तो एवरेजली हम एक एनालिसिस देखें तो 2020-21 का जो कट ऑफ है जनरल कैटेगरी का 150 से लेकर 170 तक जा सकता है। ओबीसी का 125 टू 140, एससी का 100 से 120, एसटी का जो एवरेज है वो 75 से 85 और ईडब्ल्यूएस का 100 से लेकर 120 जितना कट ऑफ हो सकता है। तो इसी अकॉर्डिंग टू आप अपनी स्ट्रेटजी बनाकर प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे आई बटन पे ज़रूर से क्लिक करिए, हमने जो प्लानिंग और स्ट्रेटजीज आपके लिए जो डिज़ाइन की है वो आप देख सकते हैं। और ये है मार्क्स के लॉजिक का जो कैलकुलेशन कि आप रेड जोन में होते हैं तो डेंजर जोन है कि आपके क्वालिफाई होने के चांसेस कम हो जाते हैं। येलो में होते तो इन बिटवीन रह जाते हैं कि समझो कि कट ऑफ लो होता है तो क्वालिफाई हो जाता है, कट ऑफ हाई होता है तो आप डेंजर जोन। बट जब ग्रीन जोन वाले आपके स्कोर रहते हैं कि 160, 170, 175 या फिर 200 के अबव, तो आपका क्वालिफाई करने का जो रेशियो है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। और ये कि 50 क्वेश्चन करेक्ट है तो 50 इंटू चार तो आपके मार्क्स हो गए 200, बट रॉन्ग 30 है उसके कारण माइनस तीस, तो 200 में से माइनस तीस करोगा तो 170। इसी तरह से ये मार्क्स कैलकुलेट हमने किए हैं। तो ये डिटेल में मैंने समझाया है आपको एक लेक्चर की जो प्लानिंग वाला लेक्चर है, स्ट्रेटजी वाला, आई बटन पे क्लिक करिए तो वो लेक्चर आपको मिल जाएगा।
सब्जेक्ट वाइज मार्क्स देखें तो केमिस्ट्री में से 38 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ऑल ओवर, फार्मास्यूटिक्स के 38, कॉग्नोसी के 10, कॉलोजी के 28 एंड अदर सब्जेक्ट्स के भी 11 क्वेश्चंस रहते हैं और कुल मिलाकर 125 एमसीक्यू। तो ये था proper information about the GPAT examination, उसका LATEST FEE STRUCTURE और कैसे GPAT की EXAM FEE, FEE पे की जाती है और उसके रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। तो ऐसे ही फार्मेसी के रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए PHARMAROCKS के व्हाट्सएप ग्रुप जरूर से ज्वाइन करिए। Nine four two six one eight zero three six PHARMAROCKS का व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS। Use करिए PHARMAROCKS जहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल, टेस्ट सीरीज वगैरह अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएगा। तो get the access of test series and video lecture and study material on app PHARMAROCKS, Android app on Google Play as well as Apple iPhone app on App Store. Good luck and all the best.